महरसी पतंजली ने स्वास्ते सरीर के बारे में ज़्यादा लिखा है और वो कहते हैं कि जिसका सरीर स्वस्त है उसका मन बुद्धी स्वस्त रहता है और जिसका मन बुद्धी स्वस्त है उसकी आत्मा भी पवित्र और स्वस्त रहती है और फिर भजन में आदमी ज़्यादा टाइम देता है, ज्यादा आनन्द और ज्यादा प्राप्ति होती है अचा बता हो, सिर्धूख्रा हो तो आप इसमें मन लगेगा? किसी को फीवर आया हो, तो काम करने की इच्छा होती है, तो फीवर आने पर शरीर बिमार हो जाता है, काम करने बंद हो जाता है, सीधा हो गया सब तो शरीर स्वस्त होगा, तो काम ज़्यादा होगा, तो राम ज़्यादा होगा, तो पुण्य ज़्यादा होगा, तो सक्ती ज़्यादा होगी, रामायन ग्रंत राम कथा राम मंदिर सास्त्री जी आचार जी गुपता जी सर्मा जी पारासर जी बस इतनका ही परचे कराया था पहले दिन आज तक पक्का परचे गुरु जी के पास एक बार जो नाम निकल गया कान में से एक बार जो चित्र आँख से निकल गया वो पर्मानेंटे महत्मा के पास में पर्मानेंटे दो चार करोडों का नाम तो मैं ऐसे ही जानता हूँ नाम से सकल सूरत से तो कितने करोडों को जानता हूँ पहचानता हूँ ये सब इसलिए संबव है कि पतंजली रिशी की बात मानता हूँ क्या कहा पतंजली ने आहार सुधव सत्य सुधव सत्य सुधव धुर्वो इस्मर्ति अगर आहार आपका पवित्र है तो आपकी इस्मर्ति भगवान जैसी ही रहेगी आप फिर कभी नहीं भूलेंगे कुछ पर आपका आहार ठीक नहीं है तो फिर आपकी इस्मर्ति को कितना भी कोचिंग दो फिर ये भूलेगी भूलेगी इसलिए आहार पर भजन निर्वर है और आहार पर ही ब्यवार निर्वर है ये ध्यान रखो हाँ हिरन बकडी बेड ये सब जानवर है आज तक इन्होंने किसी आदमी को नहीं मारा है क्यों नहीं मारा है क्योंकि ये मास खाते अच्छा बेड और बकडी कुट्टा उनकी बरावर का ये कुट्टा पर कुट्टे ने कितने लोगों की जान ले ली क्यों लेली बताओ खाने का प्रभाव सोच का प्रभाव दांतों का बिस बदल गया बरावर आकार है बस यही सारे में समझ जाओ प्रमान पत्र गुर्देव समझाते हैं बस आप मान जाएए यह नवरात्री बरत कर रहे हैं बहुत सो लोग ब्रत कर रहे हैं इस समय मास बगेरा नहीं खा रहे हैं सब लोग पर पर 19 तारी का डेट बना के पक्का रखा हुआ है 19 तारी के इंतजार में बैठे हैं और अब ब्रत चाल हुए अब रोटी तक नहीं खा रहे फल पर डिपेंड है चाय पी रहे दूद पी रहे यह पी रहे इतने सुद्ध चल रहे कारी करम नवरात्रे जैसे दस्वी आ जाएगी हवन पूजा पूरा हो गया इन नकली भक्तों को ऐसा लग रहा है कि बन नवरात्री का पूरा फल प्राप्त होगा 19 तारी को जो खेल होगा उस दिन से पहले 9 दिन पूरे देवी देख रहे हैं तुमको जिनके हाथ तो तुम दो हाथों से भारत से फीजी एंडे न्यूजी लेंड न्यूजी लेंडे कहा का घूम रहे हो और वो अठारे हाथ वाली कहा का पोन जाएगी यह ज्यान रखो इसलिए कोशिस ये की जाए कि नवरात्री अगर पकड़ी है तो दुबारा फिर उसको मत पकड़ो जो पकड़ रखा था देवी माता ने कृपा किया सुम महूरता आया है और नो दिन नो दिन देखिए मेरी सबसे अधिक पहिचान भारत में इसी लिए है इसी काम के लिए ब्यसन और मासाहार मुक्ती ये दो काम पर मेरा अंदोलन चल रहा है और अंदोलन सफल भी है पंद्रे करोड से भी ज़्यादा लोगों का छुड़ा सुकाओं कागजों में भर भर के फारम सेवा बड़ी गैदरिंग रहती है कथाओं की तो बहां लोग सुधरती भी जल्दी है ज़्यादा रहते हैं तो सुधरते हैं क्योंकि जितनी सुनने वाले रहते हैं उतनी संख्या के हिसाब से लोग सुधरते हैं आपकी संख्या इतनी है यहाँ के भसाब से तो ज़ाजा ही है तो मैं यहाँ भी आसा करता हूँ कि आप सुधर जाओ क्या सुधर जाए महराज हम क्या बिगड़े हैं ना गल्ती हो रही है बस वो गल्ती बदल लो बिगड़े नहीं हो आप जो परंपरा तुम्हे प्राप्त है अपने माता पिता दादी दादा से वो विचारे भोले वाले थे परेसानी में थे इसलिए प्राण बचाने के लिए कुछ भी खा गए पी गए उसकी बज़े से आपको यादत आ गई पर आपकी घर में तो सब फिरी इस्टाइल है अब किसी प्रकार का आई अनाज मेंगे से महगा अनाज मेंगे से महगे सब्जिया क्हाओ पर राममंदर में माताटेका है तो मा संधा खाने वाला कालनेमी कहलाता है कौनसा नेमी? कालनेमी आपको बुरा नहीं लग रहा हो तो तीन चार बार कह दू इसको कालनेमी क्या करता है वो कथा में आ गया आएगा एक दो दिन में तब समझ में आ जाएगा राम कोई भक्ती के लिए भजने वाला नहीं है यह ध्यान रख लो राम को लोग अपना काम बनाने के लिए भज रहे हैं कालनेमी भी वही कर रहा था पर हनुमान जी क्या है जै हनुमान ग्यान गुन सागरे एक बार तो ग्यान के सागर भी फेल हो गए कालनेमी को देखके ऐ इतलाक उपर राम नाम का डुपट्टा और न्यूजिलेंड की तरह समुद्र के बीच टापू पे बैठके ऊम रामायन मंडली औम रामायन मंडली कोई मैं जानता हूं बाकि को नहीं जानता तो उन्हीं से कह रहा हूँ पधान जी क्या करेंगे बंडली का आज बृत लेना है क्योंकि आयोजन करना ही आगे आयोजन करना है तो एकदम पक्का होके करना है बिल्कुल में थी पालक पे आ जाना है सबको हाँ क्योंकि सभी लोगों की पित्रों का उद्धार हम और आप मिलके ही कर डालेंगे कोई सामिल हो या ना हो हम और आप मिलके ठोक देंगे उद्धार कर देंगे सब का हमारी तरब से बेफिकर रहो ठीक है बच चिंता छोड़ के चलने दो धुमाधार पर मरे गरे का उद्धार करने दुस्मन भी आते हैं ये द्धार रखना हमारे यहां तो मर जाए कोई ना तो दुस्मन भी आते हैं उसकी अंतिम यातरा में क्यों आचार जी लड़ाई भूल आते हैं लोग एक दिन के लिए अरे यार जिसके साथ लड़ाई थी वो मर गया अब क्या है अंतिम दिने विचारे का चलो जाके आएंगे बाद में फिर वो तेरवा खाने नहीं आते पर मरे में सामिल होते हैं तो मैं भी उसी में सामिल होना चाहता हूं जिनको मैं जानता नहीं देखा नहीं पर मानिसिक रूप से हम समझ चुके हैं कि ये बड़ी प्रोब्लम है इस प्रोब्लम का हल क्या है तो श्री नारद और सनत कुमार का जो संबाद है वही उसका हल है इशी लिए पाके मानस कतन फरमा इस पाके मानस कतन कर प्रभू का भजन दुनियदारी का कोई भरोसा नहीं पाके मानस कतन कर प्रभू का भजन दुनियदारी का कोई भरोसा नहीं भरोसा नहीं पाके मानस कतन कर प्रभू का भजन दुनियदारी का कोई बरोसा नहीं ओ रिस्तेदारी का कोई भरोसा नहीं ओ मालदारी का कोई भरोसा नहीं भरोसा नहीं पाके मानव का तन करे प्रभू का वजन पाके मानव का तन एक बार सब के हाथ हाथ थोड़े से ठ्रेस हो जाओ आपने हर एक बात को दिहान से सुनाया और मानव यह के सही बोल रहें पर आदत हो गई है यह जो आगे की लाइन बैठी है यह सब पचास के साथ के उपर की बैठी है इतनी पुरानी आदत है कैसे महराज जल्दी से परजिंता न करो बुरानी तीस साल पुरानी बीमारी भी रही तो दस पंदरे दिन एडमिट करके ठीक हो सकती है तो नो दिन का केस चल रहा है एडमिटिंग का पाके मानव का तन कर प्रभू का बजन दुनिया तारी का कोई बरोसा नहीं बरोसा नहीं पाके मानव का तन कर प्रभू का बजन ओ लाख बाले गए लाख बाले गए अरब बाले गए कितने गोरे गए कितने काले गए कितने गोरे गए कितने काले गए लाख बाले गए अरब बाले गए लाख बाले गए अरब बाले गए कितने गोरे गए कितने काले गए, कितने गोरे गए, कितने काले गए होजदारी का कोई बरोसा नहीं, बरोसा नहीं आई अजल कि आई अजल, अजल पारसी भासा का शब्द है, इसका अर्थ है मृत्यू कि आई अजल, तो सब अकेला ही चला गया आई अजल तू अकेला ही चला गया था सब कुछ घर में जमा, पर कुछ न ले गया तो क्या करना चाहिए भी? पाके मानव का तन करे प्रभू का बजन दुनिया दाड़ी का कोई वरोसा नहीं पाके मानव का तन करे प्रभू का बजन पाके मानव का तन करे प्रभू का बजन पाके मानव का तन करे प्रभू का बजन